लगातार खब्रों के लिए बेल आइकन दबाईए हमारे साथ जूड़े रहने के लिए न्यूस 29 इंडिया को सब्सक्राइब कीजिए नमस्कार स्वागत आपका न्यूस 29 इंडिया में मैं हूँ आपके साथ कविता पांडे केरल राज्यू के बाद मध्य प्रदेश के उमध्या जिले में जानवर को विसफोटक खिलाकर मौत की मुहाने पर की जानी की घटना प्रकास में आई है वही गाय का 15 दिनों का बच्रा दूद के लिए तरस रहा है पुलिस ने विस्फोटक अधिनियम पसू कुरिता अधिनियम का अग्यात वैक्तिक के खिलाफ मामला दर्ज कर लिया है हमको और आपको बच्पन सहीं बढ़ाय जाता है बताय जाता है कि गाय हमारी माता है मगर आज उमरिया जीले के पाली थाना 6 तर अंतरगत गाय को विस्फोटक खिलाने का मामला साम्याया है जिम्मेदारों ने अग्यात वैक्तिक के खिलाफ मामला दर्च को राया है लेकिन 14 तारिक को गाय सुभा गई है, साम को नहीं आई, मेरे द्वारा ढूगा गया, नहीं मिली, दूसरे दिन पानी गिनने लगा, फिर भी ढूगा नहीं मिली अधिक्षोक का कहना है किस मामलिय की गंभिता को देखते वे डॉग स्कॉर्ट मंगाया गया है, जाचे जोरो पर चल रही है, अग्यात व्यक्ति के खिलाफ मामला दर्च कर लिया गया है आज मुझे पता चला कि पाली खानांदगर ग्राम गिंजरी में एक गव माता को बंब खिलाया गया, और जिससे उसका पूरा जो चेहरा है, खाना खाना जो मूँ पूरा फट चुका है, और उसका मालिक धूरते धूरते कई दूरों बाद उसको पाया है आज उस गव माता की ये हाल है कि वो विचारी चारण ही खा पार ही मर रही है, अभी आप लोग ने देखा होगे कुछ दिन पहले केरल की घटना थी हाथ नहीं मरी हो, जितले पूरी मीडिया पूरा भारत खड़ा हो चुगा था, ये उमरिया की घटना, उमरिया का ‫े करवा तो हम करवाएंगे नहीं तो सजा, इस गाए के शरीर में 36 करोड देवता निवास करते हैं, जिससे हिंदू धर्म में मां का दरजा दिया गया हो, उस गाय की यह स्थिति को देखकर पूरा शोहर सद्मे में है वह छेत्र की जनता में आकरोश व्याप्त है और वही गाय और गाय के बच्छडे को बचाने के लिए पूरे प्रयास केज़ आ रहे है उमरिया से राजकुमार गौतम की रिपॉर्ट आप देखते रहें न्यूस 29 इंडिया एक देश सारे प्रदेश